आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण प्रदान करने के लिए लोकसभा में महिला आरक्षण विधेयक पेश। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान उज्जैन में प्रदेशव्यापी रोजगार दिवस का करेंगे शुभारंभ। राज्य के पथ विक्रेताओं का महासम्मेलन 23 सितंबर को भोपाल में और प्रदेश में आज से 10 दिवसीय गणेशोत्सव शुरू। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार ने लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण प्रदान करने के लिए आज लोकसभा में ऐतिहासिक महिला आरक्षण विधेयक पेश किया। इस विधेयक को नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम दिया गया है। नए संसद भवन में कार्यवाही के पहले दिन केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने इस बारे में एक सौ अट्ठाईसवां संशोधन विधेयक 2023 पेश किया। विधेयक पेश करते हुए उन्होंने कहा कि इसका उद्देश्य संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षण प्रदान करना है। कानून मंत्री ने कहा कि इससे राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर नीति निर्माण में जनप्रतिनिधियों के रूप में महिलाओं की अधिक भागीदारी हो सकेगी। उन्होंने कहा कि यह कानून बनने के बाद लोकसभा में महिलाओं के लिए सीटों की संख्या बयासी से बढ़कर एक सौ इक्यासी हो जाएगी। इससे पहले प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने लोकसभा में कहा कि महिला सशक्तिकरण के लिए उनकी सरकार की प्रत्येक योजना महिला नेतृत्व की दिशा में बहुत सार्थक कदम है।
महिला आरक्षण के संबंध में बहुत चर्चाएं हुई हैं, बहुत वाद विवाद हुए हैं। महिला आरक्षण को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए हैं। 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था। महिलाओं को अधिकार देने का, महिलाओं की शक्ति का उपयोग करने का वो काम शायद ईश्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चुना है। एक बार फिर हमारी सरकार ने इस दिशा में कदम बढ़ाया है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार चाहती है कि अधिक से अधिक महिलाएं देश की विकास प्रक्रिया में शामिल हों। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान उज्जैन में प्रदेशव्यापी रोजगार दिवस का शुभारंभ करेंगे। इस राज्य स्तरीय कार्यक्रम में विभिन्न स्वरोजगार योजनाओं के तीन लाख से अधिक युवाओं को 2300 करोड़ रुपए से अधिक का ऋण वितरण कर स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री विभिन्न जिलों की 1708 एमएसएमई इकाइयों और 10 करोड़ से 50 करोड़ की निवेश वाली तिरतालीस इकाइयों का लोकार्पण भी करेंगे। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री श्री चौहान द्वारा 307।
एमएसएमई इकाइयों का भूमि पूजन और सत्रह क्लस्टर व छब्बीस विभागीय औद्योगिक क्षेत्रों का भूमि पूजन तथा लोकार्पण किया जाएगा। इन परियोजनाओं से इकहत्तर हजार से अधिक व्यक्तियों को रोजगार प्राप्त होगा। श्री चौहान महाकाल लोक परिसर में उज्जैन स्मार्ट सिटी द्वारा ग्यारह करोड़ नौ लाख रुपए की लागत से निर्मित मेघदूत पार्किंग तथा सत्ताईस करोड़ की लागत से श्री महाकाल मंदिर प्रबंध समिति द्वारा निर्मित अन्न क्षेत्र का लोकार्पण करेंगे। मंदिर समिति द्वारा 500 करोड़ की लागत से बनाए जाने वाले भक्त निवास और 17 करोड़ रुपए से बनने वाले फैसिलिटी सेंटर का भूमि पूजन भी होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना ने प्रदेश की एक करोड़ बत्तीस लाख बहनों के परिवारों को राहत दी है। परिवार की छोटी छोटी जरूरतों के लिए बहनों को चिंता नहीं करनी पड़ती। आज विदिशा जिले के गंज बासोदा में आम नागरिकों को संबोधित करते हुए श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में वह परिवार जो प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ लेने से छूट गए हैं, उन्हें मुख्यमंत्री जन आवास योजना का लाभ दिलवाया जाएगा। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार bulletin यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR NEWS ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश के पथ विक्रेताओं का महासम्मेलन 23 सितंबर को भोपाल में होगा, जिसमें शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के पथ विक्रेता शामिल होंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि राज्य स्तरीय कार्यक्रम से सभी 413 नगरीय निकाय और सभी ग्राम पंचायतें वर्चुअली जुड़ेंगी। वहीं श्री चौहान 26 सितंबर को भोपाल के जम्बूरी मैदान में महिला स्व सहायता समूह के सम्मेलन में समूह को 1400 स्कूटी वितरित करेंगे। भोपाल के आसपास के पांच जिलों के संकुल स्तरीय संगठनों को पचास स्कूटी, राज्य स्तरीय सम्मेलन और सतना, बालाघाट, सागर, छिंदवाड़ा और शिवपुरी जिलों के सीएलएफ को ऑनलाइन स्कूटी वितरित की जाएंगी। मुख्यमंत्री श्री चौहान महिला हितग्राहियों को बैंक ऋण के चेक भी प्रदान करेंगे। सम्मेलन में महिला स्व सहायता समूह के लगभग पचास हजार सदस्य भाग लेंगे। प्रदेश में भी आज से गणेशोत्सव शुरू हो गया है। राजधानी भोपाल सहित सभी जिलों में गणेशोत्सव को लेकर उत्साह देखा जा रहा है। राज्य के शहरों और कस्बों में जगह जगह गणपति प्रतिमाएं स्थापित की जा रही हैं। सीहोर के प्राचीन सिद्ध विनायक गणेश मंदिर में भी आज से चौदह दिवसीय मेला प्रारंभ हुआ। शिवपुरी में आज गणेश चतुर्थी का पर्व धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस दौरान शहर में पचास से अधिक स्थानों पर गणेश प्रतिमा विभिन्न पंडालों में विराजमान की जा रही है। कटनी में आज सुबह से ही पंडालों के लिए गणेश प्रतिमा स्थापना को लेकर जुलूस निकाले गए। बड़वानी जिले में आज गणेश चतुर्थी पर जिले में जगह जगह घरों और पंडालों में गणेश प्रतिमाएं स्थापित की गईं।
संस्कारधानी जबलपुर में सभी गणेश मंदिरों में विशेष सजावट के बीच और घरों में आज भगवान गणेश की स्थापना की जा रही है। राज्य के नर्मदापुरम सहित अन्य जिलों से भी गणेशोत्सव मनाए जाने के समाचार मिल रहे हैं। माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय के रीवा परिसर का मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल 20 सितंबर को सुबह 10 बजे वर्चुअली लोकार्पण करेंगे। JANSAMPARK मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने इसे विश्वविद्यालय की सतत प्रगति का एक और स्वर्णिम सोपान बताते हुए आशा व्यक्त की है कि प्रदेश के साथ विंध्य क्षेत्र के युवा छात्रों के लिए पत्रकारिता जगत में अपनी विशिष्ट पहचान बनाने में रीवा परिसर महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के सभी संभागों में कहीं कहीं बारिश हुई। सबसे अधिक 6 सेंटीमीटर बारिश बजाग और बिजुरी में दर्ज की गई, जबकि पुष्पराजगढ़ में 5 सेंटीमीटर बारिश हुई। मौसम केंद्र भोपाल ने अगले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के सभी संभागों में कहीं कहीं बारिश होने की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा जिले में आगामी विधानसभा निर्वाचन में शत प्रतिशत मताधिकार का प्रयोग करने मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। नर्मदापुरम जिले में विधानसभा निर्वाचन की तैयारियों को लेकर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने ऑनलाइन समीक्षा की। भारतीय जनता पार्टी द्वारा निकाली जा रही जन आशीर्वाद यात्रा आज छतरपुर जिले के लवकुश नगर पहुंची। इस यात्रा में पूर्व राज्यसभा सांसद प्रभात झा प्रभारी के रूप में मौजूद थे। देवास में खेलो MP यूथ गेम्स 2023 की जिला स्तरीय स्पर्धा 21 और 22 सितंबर को आयोजित होगी, जिसमें कबड्डी, खो खो, वॉलीबॉल, एथलेटिक्स जैसे खेलों में चयनित दल भाग लेंगे। JANSAMPARK संचालनालय द्वारा विकास रथ के माध्यम से गुना और राघोगढ़ विकास खंडों के ग्रामीणों को जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी जा रही है। छतरपुर शहर के शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में 25 सितंबर को प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला आयोजित किया गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण प्रदान करने के लिए लोकसभा में महिला आरक्षण विधेयक पेश। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान उज्जैन में प्रदेशव्यापी रोजगार दिवस का करेंगे शुभारंभ। राज्य के पथ विक्रेताओं का महासम्मेलन 23 सितंबर को भोपाल में और प्रदेश में आज से 10 दिवसीय गणेशोत्सव शुरू। आज इस bulletin में बस इतना ही। नमस्कार।